So guys, welcome back to the channel, you're a friend winner out back again देखो ये वीडियो बिल्कुल नहीं बनाना चाहता, मैं कोई intention नहीं थी वीडियो बनाने की लेकिन यही होते है कि चीज़े जो wrong जारी है, उनको कोई ना कोई तो रोकेगा अब कोई और यूटूबर आगी नहीं आ रहे हैं इस चीज़ को रोकने के लिए तो मेरे को ही ये सब करना पढ़ रहा है देखो लास्ट जो वीडियो थी, उसके अंदर मैंने साफ साब बोल दिया था कि इंडिया, पाकिस्तान का जो है matter उसको side में रखते हैं, मेरा main मुद्धा यही था कि यह जो netty series है, यह सबको exposed मारने लगरे हैं यह बंद्धे स्टीरोइड ले रहे हैं, यह नहीं ले रहे हैं इनको नहीं करना चीज़े, main जो मुद्धा है वो यही था मैंने साब बोल दिया यही में मुद्धा है यही चीज मैंने को पसंद नहीं आ रहे इंडिया और पाकिस्तान का जो मैटर हो उसको हटा दो साइड़ी बस उसका कोई भी इसका मतलब नहीं है ठीक है तो उस लास्ट वीडियो जो स्मार्ट एन फिटने डाली है उसके उपर इन बंदे ने हेल्दी साइड़स नाम का इंका यूटूब का चलेन है इनोंने जाके लिखा है आप बहुत अच्छा काम है आपका और इस वर्ल्ड नियरी नीड्स यू लव तो इंडिया और ये लिखते हैं I have never seen someone so logical and sensible इनका नाम है Healthy Cyrus इनका यूटूब का चैनल है मैं थोड़ा सा आपको बैक्डराउंड में लेके जाओंगा कि मैंने यूटूब का जो चैनल है वो कहां से ओपन हुआ मेरा क्यू मैंने यूटूब का चैनल ओपन किया देखो आज से तीन साल पहले मैंने साम कहीं से ले लिये थे ठीक है और मेरे को साम लेने के बाद side effects आगे मेरी veins में उपर दिक्कट थी कुछ ठीक है उसको लेके मैं बहुत जादा मतलब प्रेशान भी हुआ लेकिन कोई बंदा मेरे को ढंसे गाइड नहीं कर पाया जितने भी main-main YouTubers हैं जितने भी बड़े-बड़े YouTubers हैं गुरुमान हो गया और भी जीश सलाल हो गये और भी जितने भी बड़े-बड़े लोग है सब को मैंने Instagram पे message बेजा कि भाई साब ये के साम मैंने लिए और मेरे को ये के दिक्कत इससे आई है लेकिन देखो तीन साल हो गये उन चीजों को और आज तक भी उनका कोई reply मेरे पास नहीं आया तो वही सब चीजे मैंने देखी माना यार ये इतने बड़े-बड़े लोग है लेकिन ये reply नहीं करते हैं चीजों का सो थोड़े टाइम बाद मैंने अपनी ही वीडियो वीडियो डाली साम को लेके कि ऐसे ऐसे साइड इफेक्ट आते हैं तो थोड़े से व्यू आगे उसके यही सोचा कि इसी चीज को मैं थोड़ा आगे लेके जाता हूँ उसी दिन मैंने decide कर लिया था मेरे YouTube के चैनल के उप मेरी लास के दो साल की कोई भी वीडियो उठा लो एक भी कमेंट आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें मैं बंदों को रिपलाई नहीं दे रहा हूँ जो भी चीजे मेरे से पूछी जाती है सबका रिपलाई में देता हूँ ताकि वो चीजे लोग फेस ना करें जो मैंने फेस उससे मैं उनकी help जरूर करता हूँ अब उसी time पे था ये healthy Cyrus नाम के बंदे है इनका मैं इनकी बहुत सारी वीडियो देखता था मेरे को अच्छा लगता था इनको भी देखने में लेकिन देखो time change होता है और ये दिन आज गया कि मेरे को इनके opposite में वीडियो डालनी पड़ है तो वक्त का किसी को कोई idea नहीं होता है कि वक्त कब change होता है जिन लोगों को मैं देखता था आज उनके opposite मेरे को वीडियो डालनी पड़ रही है तो पहले वाले time पे मैं इनकी वीडियो देखता था इसलिए ये होगा कि मैं इस वीडियो के अंदर इनके लिए कोई vulgar word use न दिखा देता हूं आपको यह है कौन हेल्दी साइरस हाई दोस्तों मैं हूँ साइरस फ्रम हेल्दी साइरस डॉट कम और आज का वीडियो है गुरुमान सर का एच क्यू वे आइस जी हाँ उन्होंने अपना प्राइस डिस्क्लोज कर दिया है वे प्रोटीन का और है दोस्तो मैं हु साइरस फ्रम हेल्दी साइरस डॉट कम और आज का वीडियो है गुरुमान सर ने अपना हाई क्वालिटी वे है उसका जो फाइनल प्राइस वो लांच कर दिया है अगले आने वाले आठ महिनों में आठ नए प्रोड़क्त लांच हो जाएंगे जलिए जल्दी से बा रुमान सर का हाई क्वालिटी वे आइसोलेट यह आउट आफ स्टॉक हो गया है इसके दोनों यूनिट पहले दो घंटे ने ही सोल आउट हो चुगे थे जैसे ही इसकी बिकरी स्टार्ट हुई है और आज का वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे जीम वे आइसोलेट का जो है उसके शिपिंग स्टार्ट हो गई है वीडियो क्लिप से आपको आइडिया हो गया हुआ कि हैल्दी सायरे सैकों जैसे ही गुरुमान सर यहां पर आये थे इंडिया में तो उनका एक आयता ड्रग फ्री इंडिया जैसे उनका बहुत सारे कैम्पेंड भी होते रहते थे उ इनने गुरुमान सर के लिए डालिये और मेक्सिमम आप देखेंगे इनके चैनल के उपर लास के दो साली की जितनी भी वीडियोती सब वीडियो के अंदर गुरुमान 305 सर के ही बारे में बताते रहते थे अपनी Instagram के अंदर बहुत George वीरुमान के भी ऑरे में बात करते रहत थे यह बाई साब अब यह जो मुद्दा है यह क्या मुद्दा है यह टोपिक जो मेरा स्मार्टेंट पिट के साथ चल रहा है इन भाई साब ने लिक दिया जाके वहां के आप बहुत अच्छा आपकी जो वीडियो सेंसिबल है अरे बाई पहले चीज तो समझ मेरे भाई कि य क्या राये टोपिक यही चल रहा है इनकी नैटी नोट की सीरीज से मैं खपा हूँ मेरे को वो नैटी नोट की सीरीज इनकी नहीं पसंदारी है मैं चाहता हूँ वो इस सीरीज को रोग दे यह बड़े बड़े लोगों को एक्सपोज कर रहे हैं कि आप साफ जानते हो आप कितना फोलो करते हो कितना मानते हो जब भी वो इंडिया आते हैं आप उनके सपोर्ट के अंदर जो भी चीजे डालते हो सब को पता है एक्जामपल की चीज पर लेंगे मालों कोई चोरी करने जा रहा है वो अपने साथ में कोई बंदे को ले जाएगा ठीक है उसने यह बोल हिंदे ने क्या करा है क्या नहीं करा मेरे को नहीं पता उसके बारे में तो भाई नहीं मानती पुलिस दोनों की पिटाई होती है एपने आपकी यह जो अच्छी चल रही है बहुत अच्छा लोगिकल काम आपका है अब गुरुमान सर को इतना एक्सपोज किया इस बंदे ने वीडियो दिखाता हूँ मैं आपको My Lord, this guy गुरुमान is a fake nady, he is a fake natural, he abuses anabolics और वो लोगों को नहीं बताते हैं वो लोगों से छुपाते हैं और आज मैं यह प्रूफ करूँगा कि this guy is for sure on anabolics This guy claims to be 6% body fat year round जो के यह number of footage में, number of videos में claim करते हैं जैसे कि एक तरीका बचता है कि जब आप इतने low body fat zone में हो और आपको अपना muscle maintain करना है That is to have hormonal support, that is exogenous hormones, that is artificial or external testosterone का आपको सहारा लेना पड़ता है Only then that is possible के आप इतने low body fat zone में अपने muscle mass को maintain करेंगे Reason number two why guruman is on anabolics जब आप इतने low body fat percentage zone में होते हो So ऐसा नहीं है के आपको surplus बिखाना है You are always on a deficit, हर वक्त आप deficit पे होते हैं So जब आपके muscle glycogen empty होते हैं So you don't have that muscle fullness, especially at 6% body fat This is a clear sign of PDU So please use your common sense जब आप deficit पे हो, your glycogen levels are all empty So how in the world a muscle can look that full? A clear sign of anabolic use Then in that case, he is not natural So यह वीडियो में आप में देख लिया आप जिनको मानते हो, जिनकी नाम की दुहाई आप अपने दो साल से अपने YouTube चलन में देते आयो जिनके basis पे आपने YouTube का चैनल ओपन किया था उन्हीं को इन्होंने गाली दिये उन्हीं को कहा है इन्हेंने You are using testosterone, you are fooling people of India आपके गुरु को इन्होंने कहा है You are fooling people of India आप जिसको मानते हो और आप बोल रहे हो, यह आपकी वीडियो लोजिकल है भाई पहले मेरी वीडियो तो देख लेता कि किस चीज के उपर मेरी भहस चल रही है इसी चीज पर भहस चल रही है कि आपको गुरुमान सर को और इनको एक्सपोज मानने की जरुवत नहीं है You are using steroid or not क्योंकि यह साब बोलते है अपनी वीडियो में drugs नहीं लेने steroid नहीं लेने आपको इनको एक्सपोज करने की कोई जरुवत नहीं है नीड नहीं है दूसरे topic में भी वीडियो डाल सकते लेकिन वो चीज आपने ध्यान में नहीं रखी आपने वीडियो तो देखी नहीं कि किस चीज को पर बहस चल रही है आपने सिर्फ एक ही चीज देखी कि भाई साब कर रहा है इंडिया पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान की रों कर रहा है इनको गुरुमान को शेरु खान को अमीर खान को इन सब को स्टिरोइट से लेके एक्सपोज नहीं करना चाहिए यह मुद्दा है और तुम उसको सपोर्ट कर रहे हो जाके तुम पहले तो सामने वाला जो बंद है ना उसको सर पे चड़ा ले तो अपने दुश्मन को भाई व मुका नहीं मिलता गलती रोकने का गलती रोकने का मुका यही होता है इस टाइम पर तुम ने उसकी वीडियो पर जाके लिख दिया बहुत अच्छा काम कर रहे हो आप इनेटी नोट की सीरीज पर बड़ी लोजिकल वीडियो यानि आप गुरुमान सर से प्यार नहीं करते आप दोगले हो आप अपनी सफाई दो पहले तो हमें कि आप गुरुमान सर से प्यार करते भी हो या नहीं करते हो आप उनकी ड्रग फ्री जो उनका कैमपेन है आप उसमें हो या नहीं हो अगर नहीं हो तो तो आप लिख सकते हो हाँ ठीक है आपने ये जो आपकी सीरीज है बहुत बढ़िया काम करा आपने अपनी स्रीज में जब आप गुरुमान सर्व को इतना मानते हो तो आप उनके लिए ये सब सुन नहीं सकते हो कि भाई साब गुरुमान is not natural he is fooling people of India he is using testosterone, he is using anabolic he is using this and this कितना बड़ा 30 मिनिट के वीडियो में गुरुमान का मजाग मनाया गया आपने वो वीडियो देखी आपने वो वीडियो देखी एक बार भी जाके आपने बस लास्ट वीडियो देखी इनकी इंडिया पाकिस्तान चल रहा है इसमें इसको सपोर्ट कर देखे अरे वो क्यों चला था उसके बारे में सोचा आपने कि ये कहां से आया एंडिया पाकिस्तान उसे पहले की वीडियो देखी आपने कि मैं क्यों इतना नराज हुए बंदे से सो लिखने से पहले-पहले चीजों को समस्तो लेते मेरे भाई की चल क्या राय किसको support कर रहे हो आप ये तो देखलो आप एक पाकिस्तान के बंदे को support कर रहे हो कि आप हमारे गुरुमान सर को expose करे he is gaining views from media, he is gaining subscribers from media and you are supporting him जा तो ये है आपका जो comment आपने लिखा हुआ है आप उसको जाके delete करो अगर नहीं करना है न डिलीट तो इन्होंने जो वीडियो डाली है जहाँ पे आप जिनको मानते हो आप बोलते हैं तो गुरुमान सर जी गुरुमान सर जी उनकी वीडियो जो डाली होई न तीस मिनेट की जहाँ पे एक्सपोज करा हुआ है उस वीडियो में जाके आप लिखो वेरी लोजिकल वीडियो आपने भढ़िया करा गुरुमान सर को एक्सपोज करके he was fooling me from last 2-3 years आप ये लिखो वापे आप गुरुमान सर के साथ मिलके बोलते हो stay away from steroids, stay away from drugs जो भी है तो आप लिखो वापे जाके कि आपने अच्छा करा आपने गुरुमान की सच्चा ही मेरे को बता दी मैं तो ऐसी सपोर्ट कर रहा था उनको he is using anabolic आप लिखो वापे जाके अप दो नाओ में सवार नहीं हो सकते ना, या तो आप इसकी साइड रहे हो, या तो आप गुरुमान सर की साइड रहे हो, या फिर आप उनकी वीडियो उठा लो 30 मिनट की आप उस वीडियो को wrong proof करो कि नहीं, गुरुमान is not taking steroid आप उसकी पूरी वीडियो को wrong proof करो कोई तो एक काम करना पड़ेगा मेरा बिल्कूल intention नहीं थी ये वीडियो की लेकिन भाई साथ, तुम अब उस बंदे को support करोगे यार चीज तो वहीं आगी ना, मैं यही तो बोल रहा हूँ कि नेटी नोट की सीरीज को तुम support नहीं करोगे तो वह नहीं बनाएगा, अब आप यूटूबर होके उसको support कर रहे हो और दूसरी चीज, जितने भी यूटूबर मेरी वीडियो को देख रहे है ना, जो मेरे को नहीं support कर रहे है, कोई नहीं मैं अकेला काफी हूँ मेरे को किसी के support की जरुवत नहीं है अकेला काफी हूँ में, लेकिन अपना भी याद रखना आपके उपर जब कुछ आएगा ना, तो मेरे से उमीद मत रखना, कि वाई से आप ये मत करना, वो मत करना, मेरे को support नहीं करना, मत करो, मेरे को कम रोंग चीज को तो support मत करो यार, जो चीज रोंग है उसको तो support मत करो अब लोगों को तो चाहिए है कि कुछ आट मसाला मिल जाओ, उनको तो वीडियो देखने में अच्छा लगता है ये खिल्ली उडा दी गुरु मान की ये सल्मान खान की खिल्ली उडा दी, आरे ये प्रेंका चोपड़ा की खिल्ली उडा दी उनको तो अच्छा लगता है देखने में लेकिन जो चीज रोंग है, वो तो रोंग ही रहेगी भाई जूट के उपर हसने वाले लोग बहुत मिलते हैं लेकिन जूट जूटी होता है तो मेरी इस वीडियो में यही विंती आपसे मैं कुछ फोर लेंगवेज भी यूज नहीं करिए क्योंकि पहले वाले टाइम में मैं आपकी भी वीडियो देखता था, काफी अच्छी वीडियो आती है हाला कि आप आपने टोपिक चेंज कर दिया, आप वो उसके पिंपल्स के उपर सारी वीडियो डाल रहे हो लास्ट के दो साल से पहले आप फिटनेस के उपर वीडियो डालते थे मैं उस आपकी वीडियो देखता था पहले ठीक है लेकिन अब लास्ट के दो-तिन सार से मैं वीडियो नहीं देख रहा हूं आपकी क्योंकि आपने फिटनेस की लाइन अपनी थोड़ी चेंज कर दिये क्यों स्पोर्टिंग इच एवरि वह बंड़ा अगर को हैसी नहीं हो सकता उसको एक चीज में इसे गलत है ठीक है माल लिया लेकिन आपने support भी तो उसी में करा है ना उसी series वाली video के अंदर support करा आपने जो की गलत है आपका आप मैंने भी उसकी बहुत video देखिये और दूसरी video अच्छी है उसके माल लिया लेकिन आपको उस series में support नहीं करना था सो भाई जो जो लोग इस video से हैं agree वीडियो को like करना और आपको कुछ देना प्लीज कुछ लिखें जरूर कि मेरे को तो पता लगे कि मैं जिस direction में जा रहा हूँ सही भी है क्या wrong है मेरे पास सारे message पाकिस्तानियों के यारते उन्हीं को delete करता रहता हूँ आप लोगों के message मिलते हैं कम आप मेरे को साफ बताएं कि आप इस चीज से agree हो क्या नहीं हो कि गुरुमान सर को expose करना चाहिए या नहीं करना चाहिए शेरू खान, सल्मान खान इन सब को expose करना चाहिए या नहीं करना चाहिए इस और फ्रेंड मिनिराओ, signing off, take care and enjoy till next video